कंपैरेटिव डिग्री यानी तुलनात्मक। तुलना जब करते हैं तो उसमें जो विशेषण मूल यानी पहला वाला जो शब्द होता है जिसे हम अंग्रेजी में पॉजिटिव कहते हैं, पॉजिटिव में अधिक मात्रा, पॉजिटिव की अपेक्षा अधिक मात्रा जब बताई जाती है तो वो कहते हैं उसको नेक्स्ट डिग्री। और नेक्स्ट डिग्री जो है उस नेक्स्ट डिग्री के लिए हम उसमें कुछ अलग-अलग शब्द जोड़कर उसे अगली डिग्री तक लाते हैं। जब दो और अन्य वस्तुओं की तुलना होए तभी ऐसा होता है। एक जैसी तुलना, दो वस्तु या वस्तुओं के समुदाय की जब हम तुलना करते हैं कंपैरेटिव डिग्री में, तब हम ऐसी तुलना करते समय हमको ये ध्यान रखना होता है कि तुलना समान हो, समान चीज की तुलना हो या समान समुदाय की तुलना हो। उदाहरण के लिए, this boy is stronger than that boy, तो हम किसकी बात कर रहे हैं? दोनों के ताकत की बात कर रहे हैं, शक्ति की बात कर रहे हैं। तुलना किस चीज की हो रही है? शक्ति की हो रही है। किन में हो रही है? दो बच्चों में। तो पहला जो मूल विशेषण है जिसे हम पॉजिटिव कहते हैं वो बदल के वो स्ट्रांग है, और दूसरा जो उसका हायर डिग्री है वो स्ट्रॉन्गर हो गया, right. Which of these two pens is better? Which of these two pens is better? Better जो है वो हायर डिग्री है पॉजिटिव से। पॉजिटिव की तुलना में बेटर मतलब गुड से बेहतर, अच्छे से ज्यादा अच्छा, बेहतर, राइट। सुपरलेटिव डिग्री की यदि बात करें जो थर्ड है, सुपरलेटिव डिग्री जो थर्ड है, पहला तो पॉजिटिव, दूसरा कंपैरेटिव और तीसरा सुपरलेटिव। तो सुपरलेटिव डिग्री में गुण की सर्वाधिक स्थिति, सबसे ज्यादा अच्छी स्थिति की बात होती है। किसी गुण, आखिर विशेषण क्या है? गुण है। तो गुण की सबसे अच्छी स्थिति की बात हो तब सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होता है और उसमें दो से अधिक वस्तुओं या समुदाय की तुलना की जाती है। जैसे this boy is the strongest in the class, this boy is stronger than that boy, but what about the class? We might say this that boy is stronger than strongest in the whole class. So this is called superlative.
सबसे ज़्यादा अच्छा, सर्वश्रेष्ठ। गुण में से जिस गुण की भी चर्चा कर रहे हैं, चाहे दुर्गुण की चाहे सद्गुण की, गुण का अर्थ केवल सद्गुण ही नहीं है, गुण का अर्थ क्वालिटी है। तो क्वालिटी की चर्चा करें तो थर्ड डिग्री कहलाती है superlative. So first is positive, second is comparative, क्योंकि उसमें एक से कंपेयर होता है, तुलना होती है, एंड थर्ड is superlative. वस्तुओं की तुलना हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, ये भी देख लें कैसे। This boy is stronger than that boy, right? We can also say that boy is less stronger than this boy, that boy is less strong than this boy. Rama is stronger than Balu. We can say Balu is less strong than Rama. अब देखिए, बालू is less stronger नहीं होगा, बताइए क्यों? बालू is less stronger नहीं, क्यों नहीं? ख्याल रखेंगे, लेस का मतलब ही होता है कम, और फिर उसमें स्ट्रॉन्गर शब्द हम लगाना, स्ट्रॉन्गर का मतलब होता है बेहतर। तो लेस स्ट्रॉन्गर नहीं होगा, या तो लेस होगा या स्ट्रॉन्गर लगेगा। तो हम बोलेंगे less strong, right? Very correctly, Balu is less strong than Rama और Rama is stronger than Balu. These are the two ways to say. कभी-कभी हम जो सुपरलेटिव डिग्री है, जिसे उत्तमावस्था भी कहते हैं, उस स्थिति में हम मोस्ट शब्द का उपयोग करते हैं। उसके बारे में हम थोड़ा और विस्तार से आगे पढ़ेंगे, पर अभी जान लें कि सुपरलेटिव डिग्री में मोस्ट का उपयोग जब करते हैं, जब तुलना का विचार नहीं कहो, तुलना हमको नहीं करनी, लेकिन सबसे ज़्यादा उसमें गुण है। फिर से मैं बात कर रहा हूँ दुर्गुण या सद्गुण, ये इस पे आपको नहीं जाना है, लेकिन तुलना नहीं होगी, सबसे ज़्यादा, बस यही बता रहे जाना। उदाहरण के लिए, this is most unfortunate, this is most unfortunate, सबसे ज़्यादा यह दुर्भाग्यशाली बात है, सबसे ज़्यादा यह दुर्भाग्यशाली बात है, most unfortunate. It was a most eloquent speech, eloquent मतलब स्पष्ट, एलोक्वेंट मीन्स स्पष्ट। It was the most eloquent speech.
Next is most industrious. दूसरे शब्दों में मोस्ट शब्द लगाकर हम विशेषण की सुपरलेटिव बना देते हैं, और ये प्रयोग केवल सुपरलेटिव का जो उपयोग होता है, ऐसा वो हम एमिनेंस, सुपरलेटिव ऑफ एमिनेंस या एब्सोल्यूट सुपरलेटिव, यानी सबसे ज़्यादा, इसके लिए ही केवल मोस्ट का या ऐसे शब्दों का उपयोग होता है। So having done this, there are three comparisons, and now let us do some of the, I would say, exercise. हम कुछ इसमें और आगे बढ़ते हैं और कुछ सीखते हैं कि फॉर्मेशन ऑफ कंपैरेटिव और सुपरलेटिव कैसे होता है, कंपैरेटिव वर्ड कैसे बनते हैं पॉजिटिव से, सुपरलेटिव वर्ड कैसे बनते हैं पॉजिटिव से, क्या उसके कुछ नियम हैं, वो कितना कठिन है सुपरलेटिव और कंपैरेटिव बनाना, कुछ उसके नियम हैं ऐसा मैं आपको कहूँगा, लेकिन वो नियम एकदम जनरल नियम है, सामान्यतया। There is no hard and fast rule, but there are still few rules. So let us talk about the ways in which a positives can be converted into comparative and superlative. First, मैंने अभी आपको सिलेबल समझाया। I made you understand what is a syllable. और सिलेबल आप समझ गए हैं कि क्या है, उच्चारण से इसका संबंध है सिलेबल का। और उच्चारण कौन से उच्चारण से? वॉवेल के उच्चारण से। So based on that, let us move further and use the word syllables, syllable more often. एक अक्षर या सिलेबल यदि एक से अधिक अक्षर वाले विशेषणों की मूलावस्था में ई आर जोड़ दें, एक सिलेबल यदि है, if it is a single syllable, और कुछ में यदि मोर देन वन सिलेबल हो, कुछ में कौन से उसके लिए कोई नियम नहीं है, लेकिन mostly single syllable words and in some cases multi syllable words, if it is ending with E R, यदि वो ई आर, तो कंपैरेटिव में हम ई आर जोड़ दें और सुपरलेटिव में ई एस टी जोड़ दें। Am I clear? In a single syllable word, add E R for comparative into in positive word. Add E S T in positive words and that will become superlative. But condition is it should be mostly single syllable word. Sweet. Sweet is a single syllable word. Yes.
स्वीट, इसमें ई एक ही वॉवेल, एक ही उच्चारण है वॉवेल का, एक ही स्वर का उच्चारण है ई, तो इसलिए वो सिंगल सिलेबल है। तो स्वीट, मैंने कहा ई आर स्वीटर, और सुपरलेटिव में बनता है स्वीटेस्ट। स्वीट, स्वीटर, स्वीटेस्ट। इसका मतलब क्या हुआ? मीठा, थोड़ा ज़्यादा, उससे ज़्यादा मीठा, उससे ज़्यादा मीठा, कंपैरेटिव होता है उसमें। और सुपरलेटिव में क्या होगा? सबसे ज़्यादा मीठा। Sweetest, he is the sweetest of all boys and Rama is sweeter than Shyama in nature and that student is so sweet. So sweet, sweeter, sweetest. Small, smaller, smallest. छोटा, उससे छोटा। ये देखिए उससे शब्द, कंपैरेटिव की जब बात होती है तो अनुवाद में क्या होगा? उससे छोटा, तो उससे शब्द जुड़ेगा। स्मॉलर एंड स्मॉलेस्ट, ये दोनों ई आर से समाप्त हो रहे हैं। टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट, सब सिंगल सिलेबल हैं। ई आर जुड़ता है या ई एस टी जुड़ता है। सिंगल सिलेबल में अधिकतर आप ई आर जोड़ दीजिए तो कंपैरेटिव, अधिकतर शब्दों में आप ई एस टी जोड़ दीजिए तो superlative. I go fast, tall, taller, tallest, ऊंचा, उससे ऊंचा, सबसे ऊंचा। Bold, bolder, boldest. Clever, cleverer, cleverest. Clever माने चालाक, clever, cleverer, cleverest. Young, younger, youngest. I am young and I have a younger sister. Younger sister मतलब मेरे से छोटी, उससे छोटी, उससे मतलब मेरे से। And I have, my brother is the youngest. मेरा भाई सबसे छोटा है। जो सबसे छोटा है वो कौन है? मेरा भाई, the youngest. So young, younger, youngest and great, greater, greatest. ये किसके एग्जाम्पल हैं? सिंगल सिलेबल के एग्जाम्पल, जिसमें ई आर या ई एस टी लगाना होता है कंपैरेटिव और सुपरलेटिव और सिंगल सिलेबल। अब यदि पॉजिटिव शब्द का अंत ई से होता है भले ही सिंगल सिलेबल हो, but the word ends with the letter E, so you add R or ST because it is already ending with E. Single syllable word which are already ending with E, you just add R for comparative and ST for superlative. Very simple. Brave, bravest, superlative. Brave, braver, bravest. Fine, finer, finest. Fine मतलब महीन, बहुत महीन कपड़ा है ये। The fine cloth, it's a fine cloth, but that cloth is finer than this cloth. लेकिन वो कपड़ा इससे ज़्यादा महीन है। And the other one is the finest cloth. So fine, finer, finest. Able, abler, ablest. And able मतलब योग्य, वह योग्य है, राम योग्य है, श्याम राम से ज़्यादा योग्य है, तुलना हो रही है तो कंपैरेटिव, और मोहन तो सबसे ज़्यादा योग्य है। So able, abler, ablest, and you can see wise. Tenali Ram was the wisest of all. His Darbari was a wise man. Raja Krishna Rai was wiser than the Darbaris, but Tenali Ram was the wisest of the whole lot. पूरे समुदाय में सबसे ज़्यादा। सो वाइज, वाइजर, वाइजेस्ट. ये हो गया सिंगल सिलेबल में ई लगाने से क्या होता है। अब अगला है, यदि वाई से समाप्त हो वर्ड तो क्या होगा। बहुत सरल है ये कुछ चीज़ें, and in 90% cases these rules are correctly applied. So the third situation where you can understand is again single syllable. Remove Y, the last letter, and put ER, IER and IEST, S, IEST. Y को हटाइए, यदि शब्द सिंगल सिलेबल है और Y से समाप्त होता है तो Y को हटाकर I लगा दो। पहली बात तो ये, remove Y, add I, thereafter ER and EST, right? Like the one law that we studied first. If it ends with Y, for example, happy, happy, happier, happiest, easy, easy, easier, easiest. एक वाक्य बनाए easy के साथ। ओह, adjective is very, adjective topic is very easy.
Ram says adjective topic is very easy. Shyam says but pronoun topic is easier than adjective. But uh, Sohan says noun is the easiest of the whole. इन तीनों में नाउन सबसे सरल है। So easy, easier, easiest. Y से समाप्त हो रहा है तो वाई को हटा के आई लगाइए और फिर ई आर और ई एस टी जैसा पहले बताया था वैसा जोड़ दीजिए। Heavy, heavier, heaviest. Wealthy, wealthier, wealthiest. धनी, उससे ज़्यादा धनी और सबसे ज़्यादा धनी। Right? So here we come to this. I mean, poor is a double syllable word. Sorry, remember, we will study that again. But right now what you should know is that all the nouns ending up with Y, all the adjectives ending up with Y, you remove it. Y, add I. And thereafter EST and ER for superlative and for comparative. Next one, if it is a single syllable again, remember we are talking about single syllable and it has only one consonant. Try to understand the rule. Single syllable, condition one. Secondly, only one consonant. Consonant मतलब क्या होता है? व्यंजन। Consonant यानी व्यंजन, जो हमने सिलेबल पढ़ते समय पढ़ा है, तो उस व्यंजन से पहले शॉर्ट वॉवेल हो तो ई आर और ई एस टी लगा देते हैं। That's all. Red, single syllable. Red is single syllable and there is only one व्यंजन, केवल एक, अंत में केवल एक, only one D is there, red. तो क्या बन जाएगा? जो आखिरी में है उसको डबल कर दो, आखिरी में जो व्यंजन है उसको डबल कर दो और E R E S T जोड़ दो। Isn't it simple to understand? I repeat again, single syllable, last letter is consonant or vyanjan. How to make it comparative and superlative? Add last letter once again, double that number, double that, uh, uh, letter and add ER. Red, redder, reddest. Big, bigger, biggest. Hot, H-O-T, hot, hotter, double T, and hottest. Hot, hotter, hottest. Thin, दुबला, thinner और दुबला, और thinnest सबसे दुबला। Fat, मोटा, Fatter, double T आ गया, and fattest और मोटा. So this, this is an example of a consonant coming at the end, single consonant. Now let us come to once again next one. If this, there are two syllables, that means दो वॉवेल का उच्चारण, उच्चारण में दो बार वॉवेल आता है तो उच्चारण में if there are two syllables and in that two syllable दो अक्षर वाले विशेषण बनाने के लिए, इनको करने के लिए हम मोर और मोस्ट करते हैं। एक मैंने पहले एग्जाम्पल दिया था मोस्ट का। Now we come to the greater detail and greater depth in it. In case the adjective is double syllable, कितने सिलेबल होते हैं, कितने टाइप के सिलेबल? मैंने आपको बताया सिक्स टाइप्स, या एक वर्ड में छह सिलेबल हो सकते हैं। कई बार तो ऐसा हुआ, we will discuss about it. चार के तो बहुत कॉमन है, चार syllable. But right now we concentrate on two syllable words, two syllable adjective words. If the, you are coming across an adjective word which is two syllable, simple thing is put more for comparative and most for superlative. Splendid, splendid, दो सिलेबल हो रहा है, स्प्लेंडिड। इसमें क्या करना है? स्प्लेंडिड मतलब क्या होता है पहले ये जाने, शानदार। Neeraj Kumar gave a splendid performance in javelin throw. Yes. Bajrang Punia had a splendid show in wrestling. So coming back to this point, splendid, double syllable word. And when double syllable word is there, put simple more for comparative. More splendid, most splendid. More beautiful, most beautiful. मतलब हमको ब्यूटीफुल में दो सिलेबल हैं, इसलिए याद रखिए इसको हमको क्या नहीं बोलना है, ब्यूटीफुलर और beautifulest is wrong, because it is double syllable, you have to use more और most. More difficult and most difficult. Positive is difficult. More proper, most proper. More proper, most proper. So this is another rule, and by and large in 90% cases these rules apply. There are exceptions that we'll study little later, but right now let us just concentrate on general applications of these rules in different ways. Okay, so we come to next one. For example, courageous मतलब बहादुर, Courage माने साहस, बहादुरी, courage. Courage is a noun, भाववाचक। I am talking about adjective, courageous. Your performance was very courageous. बहुत बहादुरी का तुमने परफॉर्म किया। So courageous has two syllable. Courageous. In that case, what we say, more courageous and most courageous. Abdul is more courageous than Karim and Rahim is the most courageous of all. Right? Next again, कि एक या दो वस्तु के दो गुणों की यदि हमको तुलना करना हो, सुनिए, एक व्यक्ति या एक वस्तु, उसके किसी दो गुण की तुलना करना हो तो बाद में जो गुण आया है उसके बारे में बात करेंगे। यदि किसी एक वस्तु के दो गुणों की तुलना हमको करनी हो, यदि हम चाहते हैं कि courage of Rama is greater than the courage of Balu, तो हम कहेंगे Rama is braver than Balu. The courage of Rama is greater than the courage of Balu. ये कहने के बदले हम क्या कहेंगे, Rama is braver than Balu. और देखिए यहाँ पर बहुत कॉमन मिस्टेक, 99% लोग जो मिस्टेक करते हैं कि जब तुलना करते हैं कंपैरेटिव में, तो बहुत बार हमको दैन शब्द का यूज करना पड़ता है। He is cleverer than, he is taller than, he is smarter than, he is more, more, he is more interested than, he is more interested than Ram. यहाँ पे दैन की स्पेलिंग क्या है, मेरा उच्चारण क्या है? मेरा उच्चारण then नहीं है। I am not pronouncing then. Then T H E N is pronounced as then, where you stress. But if you are pronouncing it than, the spelling is T H A N. And than मतलब तुलना करते समय जो शब्द आता है वो than, taller than, shorter than. और then मतलब क्या होता है, तब। T H E N, then माने तब। So when we compare, we use the word than. Please note it for all times to come and stop making this kind of mistake which looks so bad when people of your age and maybe of higher age, they make these mistakes. So don't err on this, don't make mistake on this. Rama is braver than, right? लेकिन यदि हम कहना चाहें कि दो वस्तुओं की तुलना की जाए, और तुलना पद में पहली तुलना को हम यदि करते हैं तो पहली तुलना को हम अलग कर देते हैं तो वो गलत हो जाता है। Iron is more beautiful than, क्या बोलेंगे? Iron is more beautiful than any metal, आपने तुलना कर दी। Iron is more beautiful than any metal. Any मतलब क्या हुआ? कोई भी। मेटल यानी पदार्थ, मेटल। अब यदि हम कहते हैं आयरन भी एक पदार्थ है, iron is more useful than any metal, मतलब iron is useful than, more useful than iron, क्योंकि आयरन भी तो एक मेटल है। ऐसी स्थिति में हमको क्या करना होता है? अदर, अदर लगाना पड़ता है। Iron is more useful than other metals. Iron is more useful than other. See the letter written in italics, other. Other is very very important. यदि दो वस्तुओं की आपस में तुलना की जाए तो तुलनात्मक पद में से पहले तुलनात्मक को अलग कर देते हैं। So what I am trying to say is that iron is more beautiful than any metal is wrong. इसका मतलब क्या होगा? Iron is more useful than iron, क्योंकि आयरन भी तो एक धातु है, मेटल है। So the correct is iron is more useful than any other metal. More आ गया कंपैरेटिव, बट अदर को जोड़ना पड़ेगा।